नमस्कार लेखकों! आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पे स्वागत हैं! क्या आप भी लिखते लिखते समझ नहीं पाते कि आगे कैसे बढ़ें? चिंता ना करें? यह कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है? इस सिचुएशन को राइटर्स ब्लॉग या रचनात्मक अवरोध कहते हैं। राइटर्स ब्लॉग एक लेखक के दिमाग में होता है जब वो समझ नहीं पाता कि अपने लिखी गए कहानी को आगे कैसे बढ़ाया जाएं। यह बहुत कॉमन है और अकसर कई लेखकों के साथ होता नहीं। लेकिन अब इसे सॉल्फ कैसे करें? इस वीडियो में हम आपकी मदद करेंगे और सिखाएंगे कुछ टेक्नीट्स जो राइटर्स ब्लॉग को पात करने में आपकी मदद करेंगे। सबसे पहले राइटर्स ब्लॉग को बहुत बड़ी प्रॉबलम ना समझें। इसे क्रियेटिव प्रॉसस का हिस्सा समझना ज़रूरी है। साधारं तोर पर हर राइटर इस दौर से गुजरते हैं। महतपून बस यह है कि इससे आगे कैसे बढ़ा जाए। तो चलिए जानते हैं इसके कुछ तरीके। फ्री राइटिंग कोशिश करें कि आप थोड़ा टाइम फ्री राइटिंग के लिए निकालें। रोज 10-15 मिनट का टाइम सेट करें और जो भी आपके मन में आ रहा है उसे पेपर पर लिख लें। यह है प्रॉसस आपके दिमाग को क्लियर करने में हेल्प करेगा और आप आपके आइडियास कहीं लिखित होने से आपको कहानी फिर से शुरू करने में सहायता होगी। कई बार जस जॉन्र पर आप लिख रहे हैं उसी जॉन्र की कोई और क्रती आपके सहायता कर सकती है आप नई विचार धारा के लिए आपकी कहानी से मिलती शैली की कहानिया, मूवीज या सीरियल्स को भी पढ़ या देख सकते हैं इससे अकसर आपको आपकी कहानी में आगे बढ़ने के लिए काफी आइडियाज मिल चाहेंगे एक छोटा सा सीन या आइडिया आपके मन में 100 नए आइडियाज को जम दे सकता है कभी-कभी एक ही माहौल में लिखते-लिखते लेखं को नए खयाल आने में परेशानी होती है एक नया माहौल और एक नई इंस्पिरेशन आपकी कहानी को आगे लिखने में मदद कर सकती है जैसे कि आप कोई भी कैफे में जाकर लिख सकते हैं या कहीं बाहर नेचर में जाकर लिखने की तोशिश करें या आपकी कहानी से रिलेटेट कोई जगह पर भी जाकर लिखने में आपकी कहानी के लेखन को बहुत मदद मिल सकती है Discuss with colleagues and friends कहानी आगे बढ़ाने का एक बहुत अच्छा और सरल उपाय है कहानी में एक नए किरदार का प्रवेश इसके जरीए आप ना सिर्फ फिर से लिखना शुरू करेंगे बलकि आप कहानी में कई सारे plotists, new relations, flashback stories भी स्थापित कर सकते हैं Small targets कई बार writer's blog बड़े-बड़े projects में भी हो सकता है उससे आगे बढ़ने के लिए project में छोटे-छोटे targets बनाएं और एक-एक करके उन्हें complete करें जैसे कि दिन का एक chapter या हफते में 10,000 शब्द एक शांतमन ही creativity को जन दे सकता है Pomodoro technique अगर आप कई समय से लिख रहे हैं तो ideas अक्सर खत्म हो चाते हैं इससे उभरने के लिए Pomodoro technique का इस्तेमाल करें इसके हिसाब से करीबन 25 मिनिट लिखें और फिर 5 मिनिट का break लें यह करने से आपको ठकान भी नहीं होगी और दिमाग भी fresh रहेगा Fantasy thinking अपनी काल्पनिक श्यंता को बढ़ाने के लिए अपनी सोच वास्तविक दुनिया तक सीमिक ना रखने अपने दिमाग को काल्पनिक दुनिया या घटनाओं में भी खोने दे कई बार सबसे अच्छे खयाल तब आते हैं जब आप कुछ विशेश रूप में सोच ने की कोई खास कोशिश नहीं कर रहे होते हैं बस अपने मन और दिमाग को सपनों के दुनिया या अपने खयालों में मगन होने दे Writer's Block एक बहुती आम प्रॉब्लम है इससे जादा परेशान मत हूँ और अपनी कहानी को आगे बढ़ाने के लिए इस वीडियो में बताएगा Solutions को Implement करें याद रखें हर महान लेखक का प्रॉब्लम से सामना होता है यह आपकी सोच और द्रटा पर निर्भर करता है कि आप उन्हें कैसे पार करते हैं और उन पे विज़ाई हम उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको आपकी कहानी को आगे बढ़ाने और आपके Writer's Block से आगे बढ़ने में मदद करेगा आशा है कि आप इन नुस्खों का पूरा लाब उठाएंगे इसके साथ अगर यह वीडियो आपको helpful लगा हो तो like, share और comment करना ना भूले और यदि आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूले